राजमंत्री कृष्णा गौर्ण ने कहा विधान सभा के नव निर्वाचित सदस्यों का ज्यान वर्धन करने के उदेश से दो दिवसिये प्रबोधन कारक्रम का एवजन किया गया जिससे विधी विधाई कारप्रणाली के बारे में विस्त्रिज जानकारी हो ताकि विए अपनी दिम्मेदारियों का निर्वहन बहतर तरीके से कर सके कल पूरा दिन विभीन सत्रों के माध्यम से बहुत उपयोगी जानकारी सदस्यों को मिली आज फिर लगातार सब चल रहा है आज जो दूसरे दिन के सत्र में विशय है वो बहुत महत्तों नेविशय है जिसमें जब बजट प्रस्तुत होता है तो बजट के साथ ही किस प्रकार की विवस्ताइं दी जाती है अपने विचार रखने के लिए बजट में संशोधन करवाने के लिए बजट में अपना समाहित कराने की दृष्टी से और इसलिए बजट का पूरा विस्तार से बढ़नन एक सत्र किया गया है अब आने वाले सत्रों में हमें और ज्यादा विस्तार से विभिन विश्यों के बारे में जानकारी दी जाएगी मुझे लगता है कि यह दो दिवर्सिय प्रभोधन कारिक्रम